Hello students, welcome back to my YouTube channel. Students, आज हम करने जा रहे हैं class eight chapter number two linear equation in one variable maths, जिसमें हम आज पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन पार्ट। I hope आपको ये अच्छे से समझ आ जाएगा। तो प्लीज़ स्टूडेंट्स पहले वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबाना मत भूलना, ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले पहुंच जाए। ठीक है, तो आज का पार्ट है हमारा इंट्रोडक्शन। बच्चों, पहले आपने क्लासेस में पढ़ा हुआ होगा एक्सप्रेशंस क्या होते हैं, ठीक है, और वेरिएबल क्या होता है, लीनियर इक्वेशंस, ठीक है। आज हम इसके इंट्रोडक्शन को कंप्लीट करेंगे। ठीक है बेटा, अगर देखो बेटा आपको डिजिट दी हुई है x प्लस वन, ठीक है, क्या दिया हुआ है, x प्लस वन, ठीक है। तो x प्लस वन में आपको क्या लग रहा है कि यहाँ पर दो टर्म है ना, एक टर्म ये है, दो टर्म, ठीक है, दो टर्म है, तो दो टर्म होने की वजह से ये क्या हो गया, एक्सप्रेशंस। ठीक है, अब इसी को अगर मैं इस तरीके से लिख दूं, कैसे, x plus one is equal to two, ठीक है, या फिर मैं लिख दूं x plus two is equal to zero, तो ये क्या हो गई, इसे हम बोलते हैं equation. क्या बोलते हैं इसको, equation. और ये क्या है हमारा, एक्सप्रेशन। तो आपको दोनों को डिफरेंस समझ आ गया। अगर इसमें यहाँ पर इज इक्वल टू है तो it means ये क्या है, equation. इज इक्वल टू नहीं है तो वो क्या है, एक्सप्रेशन। ठीक है, तो ये समझ आ गया आप लोगों को। तो नेक्स्ट, अब देखो आपको दिया हुआ है, ये हमने इसको equation बोला, इसको भी हमने equation बोला। अगर आपको दे दिया x square plus three x plus four is equal to four, ठीक है, तो ये भी क्या हो गई आपकी, ये भी equation है। क्यों है ये equation, क्योंकि इसमें भी इज इक्वल टू है और पूरी equation बनी हुई है। बट आज का हमारे चैप्टर का टॉपिक क्या है बच्चों, हमारे चैप्टर का टॉपिक है linear equation in one variable. Variable क्या होता है, अगर जो भी यहाँ पर x लिखा है ना, यहाँ x लिखा है, ये क्या होता है, variable, means A B C D E F पूरे जेड तक जो भी जो होते हैं हमारे नंबर, ठीक है, तो वो क्या होते हैं, वो सारे वेरिएबल होते हैं। ठीक है, तो अब अगर लीनियर equation में हम बात करें कि यहाँ पर लीनियर equation हम पढ़ रहे हैं ना, लीनियर equation, तो लीनियर equation क्या होता है, देखो बेटा, LinearEquation में हाईएस्ट जो पावर है वो हमेशा वन होनी चाहिए। अगर हम इन दोनों equation में देखें तो कौन सी LinearEquation है, तो ये वाली क्या है आपकी LinearEquation है, और ये LinearEquation नहीं है क्योंकि इसमें वेरिएबल की पावर क्या है, टू है। हमेशा वेरिएबल की पावर कितनी होनी चाहिए, वन होनी चाहिए LinearEquation में, ठीक है। तो ये समझ आया, LinearEquationsInOneVariable, ये आपकी LinearEquation हो गई और क्या हो गया इसमें एक वेरिएबल है। अब देखो बेटा, ये वेरिएबल किसी और भी तरीके से, जैसे कि अगर मैं लिख दूं यहाँ पर two x plus three is equal to four plus x, तो यहाँ पर दो बार एक्स आ गया, कोई बात नहीं, ये भी क्या है, वन वेरिएबल ही है, ठीक है, LinearEquation वन वेरिएबल है। यहाँ पर x एक बार आए, दो बार आए, चार बार आए, जितनी मर्जी आ जाए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, बस इसकी जो हाईएस्ट पावर है वो कितनी होनी चाहिए, वन होनी चाहिए, ठीक है। तो इसे हम बोलते हैं LinearEquationsInOneVariable। चलिए अब अगले टॉपिक पे जाते हैं कि हम इसको सॉल्व कैसे करते हैं। सॉल्विंग, अगर इन इक्वेशंस को सॉल्व करना है तो कैसे करेंगे, तो हम अगला टॉपिक देखते हैं, सॉल्विंग equation. अब बेटा equation को अगर सॉल्व करना है तो इसके लिए दो तरीके हैं, तो हम यहीं पर डिस्कस करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं डिजिट ले लेती हूँ टू एक्स माइनस थ्री, ठीक है, इज इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। इसी को हम दो तरीके से करेंगे। यहाँ पर two x minus three is equal to zero. First method क्या है बेटा, आप इससे भी कर सकते हो, लेकिन, अ, सेकंड मेथड जो मैं बताऊंगी वो ज़्यादा यूज़ किया जाता है। फर्स्ट मेथड में आपको यहाँ पर सारी डिजिट को कैंसिल आउट करना पड़ेगा, ऐसा हमें कोई ऐसे डिजिट इसमें फिल करनी पड़ेगी। अब देखो यहाँ पर है, अगर मुझे ये माइनस का थ्री ख़त्म करना है तो यहाँ पे सिर्फ मुझे x रखना है, तभी तो मैं x की वैल्यू आगे जो है लेके आऊँगी। यहाँ टेन कर लेते हैं हम, ज़ीरो नहीं टेन, ठीक है, या जो भी आपको लिखना हो। तब यहाँ पर देखो बेटा, अगर मैं माइनस थ्री को हटाना है तो वहाँ पर क्या करना पड़ेगा, मुझे प्लस थ्री करना पड़ेगा, ठीक है। अपनी मर्जी से वो डिजिट रखनी पड़ेगी, पर ये नहीं कि हमने लेफ्ट हैंड साइड रख दिया राइट हैंड साइड नहीं रखा, हमें दोनों साइड रखना पड़ेगा। तो चलो मैं यहाँ लिख देती हूँ टू एक्स माइनस थ्री और plus three is equal to ten plus three, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, कैंसिल आउट हो जाएगा। चलो अब क्या बचेगा हमारे पास, two x is equal to ten में थ्री के प्लस किया तो कितना आ गया, थर्टीन, ठीक है। अब देखो बेटा, अब यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया, यहाँ पर जो टू एक्स है, टू एक्स को अब हमें ख़त्म करना है तो ये मल्टीप्लाई में है, तो हमें इसको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको हम डिवाइड कर देंगे टू से, तो यहाँ पर भी हमने क्या करना पड़ेगा, टू से डिवाइड। तो यहाँ टू से टू कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास x is equal to क्या आ जाएगा, थर्टीन अपॉन टू, ठीक है। इसी तरीके से हम नेक्स्ट साइड देखो, ये तो हमारा एक मेथड हो गया, ठीक है। दूसरा मेथड सबसे इजी मेथड है, आपको क्या करना है, वेरिएबल जो है हमारा उसको यहाँ रखना है, बाकी डिजिट को इज इक्वल टू के दूसरे साइड लेके जाना है। तो कैसे लेके जाएंगे, देखो टू एक्स हमने पहले ऐसे ही रख दिया, ये माइनस का है अगर तो वहाँ जाके क्या हो जाएगा, प्लस। ये सारा कुछ आप सेवन्थ क्लास में सीख चुके हो। और अगर यहाँ पर ये प्लस का होता, उधर जाके क्या हो जाता, माइनस का। मल्टीप्लाई है तो क्या होगा, डिवाइड, और डिवाइड है तो क्या होगा, मल्टीप्लाई। तो यहाँ पर माइनस थ्री है तो वहाँ जाके बेटा क्या हो जाएगा, प्लस का थ्री, ठीक है। अब क्या आ गया हमारे पास, टेन में थ्री प्लस किया तो कितना आ गया, थर्टीन। तो x is equal to हमारा क्या आ जाएगा, थर्टीन अपॉन टू। तो चाहे इस मेथड से करो आप, चाहे इस मेथड से करो, दोनों का आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। तो मोस्टली जो है हम ये मेथड जो है यूज़ करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं हम आगे। अब बेटा अभी तो हमने क्या equation को जो है वन वेरिएबल पे किया था। अगर आपके जो है बहुत साइड दिया हुआ है equation हमारी, अगर बहुत साइड है, कैसे, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखते हैं हम, two x minus three is equal to x plus two. अब इसमें क्या है, हमारे पास बहुत साइड वेरिएबल है ना, यहाँ भी एक्स है, यहाँ भी एक्स है, तो हमने इसको कैसे सॉल्व करना है, वेरिएबल एक साइड कर देना है और कांस्टेंट को एक साइड करना है। तो देखिए टू एक्स, अब वेरिएबल ये देखो एक्स है, हमने इसका साइन नहीं देखना है, इसकी आगे का साइन देखना है। इसके आगे हमारा क्या सिंबल दिख रहा है, अगर कोई साइन नहीं है it means वो क्या है, प्लस, ठीक है। तो ये प्लस का यहाँ आके क्या हो गया, माइनस। यहाँ पर क्या बच गया हमारे पास, यहाँ एक्स तो चला ही गया, अब क्या बच गया हमारे पास, टू बच गया है, ठीक है। तो अब टू एक्स में से वन एक्स को हमने क्या कर देना है, माइनस करना है। तो टू एक्स में से अगर हम एक एक्स को ख़त्म कर देंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, एक अकेला एक्स रह जाएगा, ठीक है। इज इक्वल्स टू के इधर हमारे पास जो था टू था, अब यहाँ पर हमने माइनस थ्री को इस साइड लेके जाना था, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, प्लस का थ्री, ठीक है। समझ आया, हमने वेरिएबल एक साइड कर दिया, एक्स को इस साइड लेके आ गए और कांस्टेंट को एक साइड कर दिया, इस साइड सारे कांस्टेंट हो गए और इस साइड हमारा क्या हो गया, वेरिएबल हो गया, ठीक है। फिर कांस्टेंट को हमने वेरिएबल को सॉल्व किया, टू एक्स में से अगर एक एक्स को ख़त्म कर दिया, माइनस कर दिया तो वन एक्स बच गया, और यहाँ पर थ्री और टू प्लस कर दिया, कितना आ गया, फाइव, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आपको ये चैप्टर का इंट्रोडक्शन अच्छे से समझ आ गया है। तो इसमें आपके वर्ड प्रॉब्लम्स भी हैं, वो हम सॉल्व करते करते समझेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा एक्सरसाइज में। तो एक और मेथड है बेटा इसमें, क्रॉस मेथड, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, क्रॉस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड में बेटा आपको क्या है, मान लो आपको दिया हुआ है कैसे वेरिएबल, जैसे दिया हुआ है x plus one upon two x plus three is equal to two upon eight. तो इसे आपने कैसे सॉल्व करना है, इसको इसके साथ क्रॉस करना है, इसको इसके साथ क्रॉस करना है और सॉल्व कर देना है। जैसे x प्लस वन, इसमें एट की मल्टीप्लाई कर देना है और यहाँ पर हमारे पास जो है टू एक्स प्लस थ्री, इसमें किसकी मल्टीप्लाई कर देनी है, टू की मल्टीप्लाई कर देनी है। तो एट एक्स कितना आ गया, एट एक्स प्लस एट की मल्टीप्लाई वन में किया एट, टू की टू में किया तो फोर एक्स और टू की थ्री में किया तो थ्री टू ज़ा सिक्स। अब फिर वही कि हमने वेरिएबल एक साइड कर लेना है और कांस्टेंट एक साइड, फोर एक्स यहाँ पे प्लस का है तो यहाँ क्या हो गया माइनस का, यहाँ सिक्स है, यहाँ प्लस का ये जाके यहाँ क्या हो गया माइनस का, एट एक्स है उसमें से फोर एक्स को माइनस किया तो हमारे पास क्या आ गया फोर एक्स, ठीक है। और यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया, आठ में से छः गए कि एट में से सिक्स गए, कितने आ गए टू, माइनस का टू। अब देखो बेटा यहाँ पर माइनस टू आ गया, यहाँ पर ये मल्टीप्लाई में अभी हमारे पास एक कांस्टेंट रह गया ना, तो उसको हम क्या करेंगे आगे लेके जाएंगे मल्टीप्लाई में, तो यहाँ आके क्या हो जाएगा डिवाइड, तो टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो हमारी एक्स की वैल्यू क्या आ गई, हमारी एक्स की वैल्यू आ गई माइनस वन अपॉन टू। तो इसको इस तरीके से सॉल्व करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आपको समझ आ गया। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबाना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।